इस क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है Solve for x, है ना, एक्स के लिए इसको हमको सॉल्व करना है, तो किस तरीके से सॉल्व करोगे? देखो क्या equation, one upon two A plus B plus two x is equals to one upon two A और प्लस वन अपॉन बी और plus one upon two x. तो ध्यान से चेक करो, एक्स वाले टर्म सबसे पहले एक तरफ लेके आओ, यहाँ पे एक्स है और इसमें एक्स है, इसको पकड़ के लेफ्ट में लेके आओ, तो क्या हो जाएगा यहाँ से one upon two A plus B plus two x, और ये plus one upon two x left में आएगा तो ये वाला प्लस किसमें चेंज आएगा, माइनस में, यानी कि minus one upon two x is equals to में क्या बचेगा, वन अपॉन टू ए और प्लस वन अपॉन बी बचेगा, ये लीजिए। ठीक, अब क्या होगा, यहाँ ब्रैकेट लगाएँगे, ठीक, और इन दोनों का जब एलसीएम लेंगे तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएँगे आपस में, ये टू एक्स इधर जाएगा और ये ब्रैकेट इधर जाएगा, सो टू एक्स आएगा इधर, यानी कि टू एक्स और माइनस ये ब्रैकेट जाएगा वन में मल्टीप्लाई करेगा तो कितना आ जाएगा, two A plus B plus two x and whole divided by, ये दोनों जब एलसीएम लोगे तो ये वाला और ये वाला मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि two x in the bracket two A plus B plus two x. बताइए आसान समझ में आया ये? कुछ नहीं करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, इसका एलसीएम आ जाएगा। आप खुद सोचो, इसको अगर हम डिवाइड लगाएँगे किससे, एक बार इस ब्रैकेट से, तो ये ब्रैकेट से ब्रैकेट कटेगा, टू एक्स बचेगा, टू एक्स को वन में मल्टीप्लाई करोगे टू एक्स बचेगा, और जब इस पूरे को डिवाइड लगाओगे किससे, टू एक्स से, टू एक्स से टू एक्स कटेगा, two A plus B plus two x आ जाएगा, जो कि वन से मल्टीप्लाई होकर इतना दे देगा, लेकिन आपको ब्रैकेट में रखना है, ठीक है।
यस।
बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करके नीचे लिखो, ये जाएगा इधर मल्टीप्लाई करेगा, ये जाएगा उधर मल्टीप्लाई करेगा, बस। इसी तरीके से राइट हैंड साइड क्या करना है, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाएँगे, टू ए बी यानी कि टू ए बी, बी जाएगा इधर मल्टीप्लाई करेगा, b into one is b, और टू ए जाके इधर मल्टीप्लाई करेगा, so two A B plus two A, ये लीजिए। ओके, अब हम क्या करेंगे, ध्यान से चेक करो, ब्रैकेट ओपन करेंगे, सो यहाँ से आ जाएगा कितना, टू एक्स माइनस, जैसे ही ब्रैकेट ओपन करोगे तो माइनस टू ए और माइनस बी और माइनस टू एक्स हो जाएगा, so minus two A minus minus two A minus B और माइनस टू एक्स और डिवाइडेड बाय नीचे कितना है, two x in the bracket two A plus B plus two x और इज इक्वल्स टू में कितना है, b plus two a upon में टू ए बी, इसको ब्रैकेट लगा लो यहाँ, ठीक। अब देखिए ये टू एक्स पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, कट जाएगा, ऊपर बचेगा क्या, minus <clears throat> two A minus B और अपॉन में क्या बचा, two x in the bracket two A plus B और plus <clears throat> two x is equals to, ये देखो ये क्या लिखा हुआ है, बी प्लस टू ए, आप इसको टू ए प्लस बी भी लिख सकते हो, चेक कर लो, b प्लस टू ए लिखो या टू ए प्लस बी लिखो, बात क्या है सेम। उसके बाद नीचे क्या है, टू ए बी है, ठीक है। अब देखो, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से, यहाँ से आप माइनस कॉमन ले लो, तो जैसे ही इसमें से माइनस कॉमन लोगे ये टू ए पॉजिटिव हो जाएगा और बी भी कैसा होगा, पॉजिटिव। सो माइनस कॉमन आ गया तो ब्रैकेट में बचा two A plus B upon में क्या है, two x in the bracket two A और प्लस बी और plus two x is equals to कितना आ जाएगा, two A plus B upon में टू ए बी। अब ध्यान से चेक करना मैं क्या करने जा रहा हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप है, ध्यान दीजिएगा जरा ध्यान से। वैसे तो आपको दिख रहा होगा कि टू ए प्लस बी से टू ए प्लस बी कटेगा और नीचे वाले टू से टू कटेगा, फिर भी, फिर भी, फिर भी मैं क्या कर रहा हूं, मैं इसका रेसिप्रोकल कर रहा हूं। किसका, two A plus B upon two का रेसिप्रोकल कर रहा हूं। Two A plus B upon two का जो रेसिप्रोकल होगा वो क्या होगा, वो होगा, पहले चेक कर लो क्या करने जा रहा हूं, समझ लेना मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं क्या करने जा रहा हूं, ध्यान चेक करना। Two A plus B upon two का रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या हो जाएगा, चेक कर लो पहले। Two A plus B upon two का रेसिप्रोकल क्या होगा बताओ, two upon two A plus B. भाई इसका रेसिप्रोकल करोगे यही तो आएगा, और इससे उठा के हम राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड मल्टीप्लाई कर देंगे। इसी से क्यों, अभी पता चल जाएगा। हमने किया राइट हैंड साइड, क्योंकि किसी भी इक्वेशन में अगर आप सेम क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो फर्क नहीं पड़ता है। हमने क्या किया, two upon two A plus B से राइट में मल्टीप्लाई किया, और इसी तरीके से ध्यान से चेक कर लो, आगे आगे करोगे कंफ्यूज हो जाओगे, इसको थोड़ा सा इधर खिसका के तब दिखाओ। क्या आप लेफ्ट हैंड साइड भी किससे मल्टीप्लाई कर रहे हो, राइट हैंड साइड भी two upon two A plus B और, अ, लेफ्ट हैंड साइड भी आप two upon two A plus B से मल्टीप्लाई कर रहे हो। इससे क्या फायदा है, इससे फायदा आपको दिख जाएगा, टू ए प्लस बी से टू ए प्लस बी इधर कटेगा और टू ए प्लस बी से टू ए प्लस बी इधर कटेगा, ये वाला टू से टू जाएगा, सही है, और ये वाला टू से टू चला जाएगा, ठीक। अब आपको मिलेगा क्या यहाँ फाइनली, यहाँ माइनस बचेगा ऊपर, माइनस का मतलब माइनस वन होता है, ऊपर कुछ नहीं बचा तो वन मानेंगे, है ना। सो माइनस का वन बचा और अपॉन में क्या बचा, अपॉन में ये एक्स बचा हुआ है, ध्यान देना, अपॉन में एक्स और ब्रैकेट में two A plus B plus two x, so two A और प्लस बी और प्लस टू एक्स, ठीक, इज इक्वल्स टू में क्या बचा, इज इक्वल्स टू में क्या बचा, नीचे ए इंटू बी बचा और ऊपर कुछ नहीं बचा तो वन, यानी कि वन अपॉन ए बी, तो ऊपर बचा क्या, वन अपॉन ए बी, ये लीजिए, ठीक, चेक कर लो, इधर बचा माइनस वन अपॉन में x in the bracket two A plus B plus two x is equals to में वन अपॉन ए बी। अब इसको, इसको सॉल्व करना है तो नेक्स्ट पेज पे आ जाओ, क्या बचा हुआ है, minus one upon x in the bracket Two a plus b plus two x, two a और प्लस बी और plus two x is equals to में वन अपॉन ए बी, क्या यही बचा हुआ है? चेक कर लो। Minus one upon x in the bracket two a plus b minus one upon x in the bracket two a plus b plus two x और इज इक्वल्स टू में one upon a b, correct. So is equals to में वन अपॉन ए बी। अब इसको हमें सॉल्व करना है, ठीक है, एक्स के लिए हमें सॉल्व करना है। यहाँ से आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी। कैसे, ध्यान चेक करो, पहले पहले ध्यान चेक करना। ये जो पूरा यहाँ लिखा है ये उधर जाएगा तो वन में मल्टीप्लाई होगा, इतना ही आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ, और ए बी यहाँ मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस ए बी, तो इसको हमने किया वन में, चेक कर लो, यहाँ ब्रैकेट लगाने की जरूरत भी नहीं है ना, इसको उठाओ चुपचाप वन से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि x in the bracket two a plus b plus two x into में ये वाला वन इज इक्वल्स टू में a b into minus one, so a b into minus one लो, ठीक। अब सुनो, ये एक्स नहीं, इससे पहले आप एक काम करो, क्या, अब आप सोचो कोई भी क्वांटिटी वन में मल्टीप्लाई करेगा तो इतना ही मिलेगा, यानी कि x in the bracket two a plus b plus two x into one, इतना ही है भाई, वन का कोई मतलब ही नहीं है, ये वन से मल्टीप्लाई होगा इतना ही आ जाएगा, is equals to A B को जब वन से करोगे, यहाँ वन नहीं है माइनस वन है, तो ए बी इंटू वन तो ए बी, लेकिन माइनस लगेगा तो माइनस ए बी, ये लो, ठीक। अब अब एक्स अंदर जाएगा, तो जब एक्स अंदर जाएगा तो यहाँ जाएगा तो टू ए एक्स हो जाएगा ये, ठीक, और प्लस एक्स यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा, आम, आपका टू बी एक्स, नहीं sorry I am very sorry, क्या हो जाएगा यहाँ से एक्स जाएगा बी में तो बी इंटू एक्स करेगा, और प्लस में क्या है, प्लस में क्या है टू एक्स है, और ये वाला एक्स आके यहाँ मल्टीप्लाई करेगा, so two x square, check कर लो, x into two x two x square, ठीक, इज इक्वल्स टू में माइनस ए बी। अब सुनो, माइनस ए बी को लेफ्ट में लेके आओगे, ठीक, लेकिन उससे पहले आप रीअरेंजमेंट करोगे लेफ्ट हैंड साइड में। क्या रीअरेंजमेंट करोगे, पहले थोड़ा सा इसको ठीक से लिख लो, पहले एक्स स्क्वायर वाला टर्म लिखोगे यानी कि टू एक्स स्क्वायर, और फिर ए, फिर ये लिखोगे आप, और सुनो क्या लिखोगे, ये टू ए एक्स और प्लस बी एक्स आप लिखोगे is equals to minus a b. अब मेरी बात ध्यान सुनना, ध्यान से सुनो, ध्यान से, क्या um, इसको आप लेफ्ट ले आओ, चलो तो यहाँ से हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और प्लस टू ए एक्स और प्लस बी एक्स और माइनस ए बी लेफ्ट में आएगा तो plus a b is equals to zero, ये लो। अब इन दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है बताओ, एक्स नहीं two x, so two x common लोगे इन दोनों में से, यहां से देखो टू चला गया एक्स तो एक एक्स बचेगा, और प्लस यहां से टू एक्स गया तो ए बचेगा, सो एक्स प्लस ए और प्लस, अब ध्यान दो जरा, इन दोनों में से क्या कॉमन लोगे, इन दोनों में से बी कॉमन ले लोगे भाई, चेक कर लो ना, इसको ब्रैकेट में रख लो, ऐसे पता चल जाएगा, ठीक। तो इन दोनों में से बी कॉमन लोगे तो बी कॉमन लोगे क्या बचेगा ब्रैकेट में, बी एक्स था, बी चला गया तो एक्स बचेगा, और प्लस बी चला गया तो ए बचेगा।
is equals to zero. अब इसको करली ब्रेसेस में बंद करेंगे, ये रहा फ़र्स्ट टर्म और ये पूरा है सेकंड टर्म। अब इस करली ब्रेसेस में से क्या बाहर आएगा, x प्लस ए यहाँ भी, x प्लस ए यहाँ भी, सो x प्लस ए कॉमन आ जाएगा। करली ब्रेसेस में फ़र्स्ट टर्म में क्या बचेगा, टू एक्स, और प्लस सेकंड टर्म में क्या बचेगा, b is equals to zero. अब सुनो, एक बार x प्लस ए को जीरो रखोगे, ठीक, तो यहाँ से x क्या आ जाएगा, प्लस ए राइट में जाएगा, जीरो माइनस ए माइनस ए, तो x आ गया माइनस ए। और एक बार इसको जीरो के इक्वल रखोगे, यानी कि टू एक्स प्लस बी बराबर जीरो, सो टू एक्स बराबर जीरो माइनस बी यानी कि माइनस बी, बी जाएगा राइट में नेगेटिव हो जाएगा और टू जाके उधर डिवाइड लगाएगा, यानी कि एक्स बराबर minus b by two. So this is your final answer, x is equal to minus a and x is equal to minus b by two, मतलब दो वैल्यूज आ रही हैं क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन थी। So either x is equal to minus a और x is equal to minus b by two, okay, तो इस तरीके से।